हेलो स्टूडेंट वेल्कम बेक टू माई चैनल सम्राट केनवी स्टूडेंट जितने बच्चे 22 फ्रोरी को हिंदी का पेपर देने वाले हो तो उनके लिए वीडियो सबसे ज़्यादा इंपोटेंट है मेरे प्यार बच्चो आज वीडियो में आप लोगों को में 30 ऐसे महत् के लाए हुँ आप लोगों को अगर 30 आप लोगों याद कर लेतों मेरे प्यार बच्चो तो वह 20 नंबर की जो अब्यक्टिव क्यूसन है उसमें 20 20 नंबर करके आओगे तो वीडियो को लाइक कर देना चैनल पर नहां नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़़रू कर लेना, मेरे प्यार बच्छोँ, इस बार सत्तर नज़ बिल्कुल पूरी तयारी में करा रहा हूं, अच्छार क्थन दिया हुआ है, इन उपन्यास के रूप में प्रसीद हैं, तीसरा है क्या भूलूं क्या यात करूं कहानी पीदा की रचना है, चौता है कि अजनता के लेखक डाक्टर भगोस अनुपद्या जी है, मेरे प्यारवचों अब आपको समझना है कि इन में से कौन सराइट अंसर है, अगर आपको मालू कि अब क्या लिखूं कीज़ भीदा की रचना है, आपसने निबन्द, आपसन भी नाठक, आपसन सी उपन्यास और आपसनी कहानी विधा, तो क्या लिखूं कीज़ विदा की रचना है मेरे प्यारवचों बताओ, अगर आपको आझा मालू है तो मुझसे पहला रिकमेंट क गुनाहों के देवता उपन्यास के लेखक आपसन धरंबीर भारती जी है। आपको भी मालुम होगा कि चिंता मड़ी निबन संग्रत जो है मेरे प्यार बच्चो वह राम चंदर सुकल जी के मतलब आपसन नंबर ए जो है इस प्रस्टन का राइट अंसर होगा आगे दखेंके पांचवा प्रश्न क्या है पांचवा है कि गवन उपन्यास है तो आपसन ने प्रेमचंद्र आपसन भी प्रसाद है ठीक है और आपसं सी और आपसं डी पीशे दिया हुआ है लिकिसका सही अंसर मैं आप यहीं बता दूँ कि गवर्णू पन्यास के है जो लेकर कि हो मुंसी प्रेम चंदर जी है तो पहला वाला आपसं जो है सही हो जाएगा पांच में का ए चलिए देखे क्यू आपसं सी प्रेम चंदर जी और आपसं डी दिन कर जी तो राइट अंसर क्या होगा मेरे प्यारा वच्छो कि आकास दीव और मंता दूनों की रितिया जो है वह आपसं ए मतलब जह संकर परसाद जी किया पहला वाला आपसं जो है बिल्कुर राइट आंसर होगा आगे देख राइजी ने किया बीवल आपसं जो होगा वो सही आंसर होगा आठवा देखो आठवा प्रस्न क्या है मुनसी प्रेम चंदर द्वारा संपादित पत्रिकाएं हैं तो मुनसी प्रेम चंदर द्वारा संपादित पत्रिकाएं आपसं ने मर्यादा और हंस आपसं भी छाया औ प्रफाओ, आपसन सी प्रेमचंदर और आपसन डी इन में से कोई नहीं। मुंसी प्रेमचंदर द्वारा समपाधित पत्रिकाइ जो है मेरे करव il驪रकों कोन हैं? तो आपसने मर्यादा और हंस, ये दोनों पत्रिकाएं किनकी है, मुंसी प्रेमचंदर जी के, बहुत इंपोर्टेन प्रशन है, तयार कर ले ना इसको, आगे देखिए प्रशन नमबर 9, कि छायवादी यूग के प्रमुख लेखक है, तो छायवादी यूग के प्रमुख ले तो गुलाब राय द्वारा रचीत आत्मकत्ह कौन सी है आपसन ए मेरा जीवन प्रवाह आपसन बी जो है मन की बाते या बी आपसन होगा ठीक है आपसन सी मेरी और सफलता है और आपसन टी नई पाउध तो गुलाब राय द्वारा रचीत आत्मकत्ह है इन चार आपसन में से कौन मेरे प्यार बच्छों तो आपसन ए मेरी और सफलता है सी वाला आपसन जो है विल्कुल राय टांसर होगा आगे बढ़ेंगे अगला प्रश्ण देखिए अगला प्रश्ण मेरे प्यारी प्रश्ण मेरे प्यारोंची ग्राहमा प्रश्ण है अजाल कतुर कीज विदा की रचना है, तो नाटेक विदा की रचना है. आपसन, क्यूसर नमबर 13 देखेंगे, कि तीतली उपन्यास से, तो तीतली उपन्यास किनकी ए? जयसंकर प्रसाद जी की, कि ब्रेम चंदर जी की, कि यहाँ पे आपके जैनेंद्र, कि यहाँ पे एस पा प्रस्ण देखेंगे, कि उपनी आतमकथा की विदा की रचना है, तो मेरी आतमकता की indicator की रचना है, अपसन इरि पुर्टाज, अपसन वूपन्यास, अपसन सी आत्मकथा और अपसन डि कहानी तो मेरी बिदा की रचिना है मेरे प्यारों चूँ मेरे पाहई टांसर आपसन No.C होगा आत्मकथा यहां वह दिखे निखा भीए कि मेरी अपनी आत्मकथा इसी से आत्मकथा तो समझ लिजे कि किस विदाकी आप में कथा। चलिए आगे देखें, 15 प्रस्ण क्या है? संस्क्रीट के चार अध्याई के लेखक हैं। तो संस्क्रीट के चार अध्याई के लेखक कोन है? आपसन A. डाक्टर अजारी प्रसाद दिवेदी जी, आपसन B. मावीर प्रसाद दिवेदी जी, आपसन C. रंधारी सिंधिन कर, कि आपसन D. में से कोई नहीं। तो संस्क्रीट के चार अध्याई के लेखक है रंधारी सिंधिन कर। मतलब C वाला आपसन जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा कि उससर नमबर 15 का। आगे देखे, अगला प्रशन है प्रस नमबर 16. प्रस नमबर 16 है थूटा आम किसकी रचना है? तो थूटा आम किसकी रचना है? आपसन जे भगवत सरन उपध्या जी, आपसन B. रंधारी सिंधिन कर, आपसन C. अजारी प्रसाद दिवेदी जी, और आफसन डी मावीर प्रशादिवेदी ठूटा आम किसके रतना है तिसका राइट अंसर होगा मेरे प्यारवचो आफसन नमबर पहला पगवस्वन उपध्याजी सोरा का यह जो है राइट अंसर होगा आगे देखिए सत्राहमा प्रशन क्या है प्रशन क्या था कि पानी में चंदा और चंद परादमी के लेखक है तो जे प्रकास भारती मेरे पहला वाला आफसन जो है बिल्कुट राइट अंसर हो जाएगा जे प्रकास भारती आगे देखिए अठ्राहउँ प्रशन वर्फ की गुडिया के रचनकार है तो बर्फ की गुडिया के रचनकार है तो जे प्रकास भारती वहला आफसन जो है भिल्कुल राइट आंसर होगा आगे देखिए आठ नवा प्रशन हो गया 29 सौ प्रशन हैувати मेरे प्यार वच्छो की नीड का निर्माड किसकी रचना है तो नीड का निर्माड आपसन हैं हरीवान श्राइबच्चन आपसन भी पांडे बेचन सर्मा उग्र आपसन सी डाक्टर राजयंत प्रसाद और आपसन दीन में से कोई नहीं, तो नीड का निर्माण किसकी रचना इन चार आपसनों में से मेरे प्यार बच्चन जी की है, पहला वल आपसन जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा, आगे बढ़ेंगे बिस्वा प्रस्न है कि जूठा सच की इस बीदा की रचनाकार है, तो जूठा किस बीदा की रचनाकार है मेरे प्यार बच्चों, तो उपन्यास, बीवल आपसन जो है बिल्कुल राइट आंसर होगा, एक कैस्वा प्रस्न देखिए, भूले बिसरे चितर की रचनाकार है, आपसन भगवती चरण वर्माजी, आपसन भी यसपाल, आपसन सी प्रेम चंद के रचनाकार है, तो ठल्वा कलब निबंद के रचनाकार है, इन चार वर्माजी में से कौन है, गुलाब राइट आंसर हो जाएगा, तो बाइस का ए जो है, बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा, इसी तरह तेस्वा प्रस्न देखिए क्या है, कि एकांकी समराट कहा जाता है, त आपसन भी सेट गोबिंद दास को, आपसन सी हरी कृष्ण प्रेमी को, आपसन भी मोहन राकीस को, तो एकांकी समराट कहा जाता है, मेरे प्यार बच्चों, आपसन नमबर पहला, राम कुमार वर्माजी को कहा जाता है, तो पहला वाला आपसन बिल्कुल राइट आंसर होग कि उसन नमबर 24, निमलिखित कथनों में से कोई एक कथन सही है, उसे पैचान कर लिखे, मतब चार आपसन दिया गुआ है, एक कथन सही है, जैसे पहला है कि प्रेम चंद्र एक महान कभी की रूप में प्रशिंद है, दूसरा है कि गुनावों के देवताव पन्यास के लेख दिनकर है, चौता है कि मितरता रामचंद्र शुकल का प्रसीद कहानी संग्रा है, यहां पे संग्रा होगा, तो इसका राइट आंसर होगा बीवला, क्योंकि गुनावों के देवताव पन्यास के लेखर डाक्टा दरंबीर भारती है, बीवला आपसन जो है बिलकुल ऊचना, तो उसने कहा था कीस बिढ़ा की रचना है, मेरे प्यारव उचुक कहानी बुढ़ा की रचना है, सीवला आपसन बिलकुल राइट अंसर होगा, चलिए आगे बड़ेंगे तो 26, कि हासे रसकास थाई बाव क्या है, तो हासे रसकास थाई भाव, आपसन ए थाश, आ सी सिताบर्गनेनी में कौन सा रस है मेरे प्यावचो इनमें इन्पंक्ति में कौन सा रस है आफ्षाने हास्य रस आफ्ष慈 रस्स सी वीरे रस्स आफ्षाने इनमें से कोई नहीं तो इसका राए टांसर हो जागा आफ्षण नमबर भी करून रस कया रहा है कि हे rock गुमृबध्य मतकर्शेनी तुम दे के सीताम रिग नेनी में कौन सा रस है करुण रस चलिया आगे बढ़ते हैं अगला प्रशन है 28 टुन्टीट प्रशन क्या कहा है मेरें प्यारोंचो कि रूला के प्रतेक चरण में कितनी मत्राय हुती हैं तो रूला के प्रतेक चरण में आपसन ए सुरह, आपसन भी बीस, आपसन सी टुन्टी फॉर, आपसन डी टुन्टी एट, मतलर रोला के प्रतियक चरण के दर हम बात करने कितनी मत्राएं होती है, 24-24 मत्राएं होती है, मेरे प्रश्ण जो है बिल्कुर राइट अंसर होगा, फिर अगला प्रश्ण गुंति स इस तरह योजक चिन इसको बहते हैं, तो जब योजक चिन आ जाए, तो समले ना कि दोंदर समास की बात हुआ है, यह वला आपसन जो है, बिल्कुर राइट अंसर होगा, तीस्वा प्रश्ण है, लास्ट प्रश्ण के अगनी का परवाची है, तो अगनी का परवाची क्या हो जाएगा, मेरे प्यार बच्चो, तीस हमने क्यूसन बताया, जो कि 2030 में पूछा गया था, सबसे ज़रा इंपोटेंट यह प्रश्ण था, और अगर 30 तयार कर लेते हो, तब 22 प्रवाची को मेरे प्यार बच्चो, आप 20 में 20 स्कोर करके आओगे, ठीक है, एक भी प्रश् कर देना चैनल पर नहीं हो, तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना मेरे प्यार बच्चो, मिलेगे प्यार से नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद,